भारत और कनाडा में जारी कूटनीतिक तनाव के बीच कनाडाई सीनेट की स्पीकर रेमोंडे गैग्ने भारत में होने वाली जी ट्वेंटी देशों की संसद के अध्यक्षों के शिखर सम्मेलन में हिस्सा नहीं लेंगी। The economic times में छपी एक रिपोर्ट के अनुसार बीते सप्ताह कनाडा ने कहा था कि वो भारत में होने वाली जी ट्वेंटी संसदीय अध्यक्ष शिखर सम्मेलन पी ट्वेंटी की बैठक में शामिल होगा। लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने संवाददाताओं से बात करते हुए इसकी पुष्टि भी की थी। इस दौरान उन्होंने कहा था कि कनाडा की स्पीकर से अनौपचारिक बातचीत के दौरान वो कई मुद्दों पर उनसे चर्चा करेंगे। तेरह अक्टूबर को होने वाले पी ट्वेंटी सम्मेलन में रेमोंडे गैग्ने के शामिल न होने का फैसला ऐसे वक्त आया है जब भारत और कनाडा के रिश्ते निचले स्तर पर हैं। बीते महीने कनाडाई संसद में प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो ने कनाडा में खालिस्तानी नेता हरदीप सिंह निज्जर की हत्या के लिए भारतीय एजेंटों को जिम्मेदार ठहराया था। भारत ने इसे बेबुनियाद और दुर्भावना से प्रेरित बताते हुए इसका खंडन किया था। भारत ने कहा था कि अगर कनाडा के पास इससे जुड़े ठोस सबूत हैं तो वो भारत के सामने रखे। भारत के कनाडा में वीजा से जुड़ी अपनी सेवाएँ अस्थायी रूप से स्थगित कर दीं और कनाडा से कहा कि वो भारत में मौजूद अपने 40 राजनयिकों को वापस बुलाए।